असेस्मेंट या दोजार चौबिस पचीज की आईटेर फाइलिंग स्टार्ट हो चुकी है अगर आप आईटेर 3 या फिर आईटेर 4 फाइल कर रहे हैं मतलब अगर आप बिजनस या फिर प्रोफेशन वाली आईटेर फाइल कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके बहुत इंपॉर्टेंट है फाइलिंग से पहले इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं फॉर्म नंबर 10 IEA इस वीडि अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजेगा तो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहला सवाल ये है कि ये फॉर्म आपको फाइल कब करना है तो अगर आपको पता होगा तो असेस्मेंट ये 24-25 के लिए निव टैक्सेजिम बाइडिफॉल टैक्सेजिम बन गई है अगर आप पोल टैक्सेजिम को आप्ट करना चाहते हैं तो आपको फॉर्म नंबर 10-IEA फिल करना पड़ेगा पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट ये है कि ये फॉर्म आपको आपका जो ITR का डिवडेट है उससे पहले ही फाइल करना पड़ेगा अगर आपका ITR का ये फाइल कर दिया हो मतलब पहले फाव नंबर 10-IEA फाइल करना है उसके बाद ही अपना ITR फाइल करना है और ITR फाइलिंग में आप ओल टैक्सेजिम को आप्ट कर सकते हैं आपको क्लियर हो गया होगा कि कब फाइल करना है अभी सवाल ये आता है कि किसको फाइल करना है जैसा कि मैंने आपको बताया अगर आप ITR 3 या फिर ITR 4 फाइल कर रहे हैं तो ही ये फाइल करना होता है मतलब अगर आपका बिजनस या फिर प्रोफेशन का इंकम है तो ही otherwise यह आपको form fill करने ज़रुरत नहीं है आप सीधा ITR filing करते हैं वक्त ही new taxism, old taxism change कर सकते हैं अभी सवाल यह आता है कि कैसे file करना है तो आए इस वीडियो में भी देखेंगे कि आपको filing कैसे करना है आपको क्या करना है basically आपको income tax की portal पर login करना है login करने के बाद आपको e-file वाले section में जाना है वहाँ पर आपको income tax forms दिखने को मिल जाएंगे second number पर उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आएगा income tax forms, file income tax forms इस पर आपको click कर देना है जैसे ही क्लिक करेंगे person with business and profession वाले टैप में आपको उपर ही दिख जायागा form 10 IEA यहाँ पर file now का option देखेगा इस पर आपको click करना है जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको assessment year choose करना है एक ही assessment year देखेगा 2024-2025 ठीक वही choose कर लेना है और card review पर click कर देना है जैसे ही click करेंगे यहाँ पर let's get started का option देखने को मिल जाएगा इस पर आपको click कर देना है click करने बाद यहाँ पर A and B करके दो question पुशे जाते हैं पहला यह पुशा जाता है क्या आपका income जो है वह profit and gain from business and profession है या नहीं आपको yes या no में जवाब देना है दूसरा सवाल यह है कि due date applicable for ITR filing क्या है आपकी जो due date है वो क्या है 31 July है 31 October है आपकी 30 November है 31 July अगर मैं आपको बदा दू तो generally non tax audit वाले जो persons होते हैं इनके लिए 31 July होता है 31 October basically tax audit का due date होता है और 30 November जो है वो other valid due dates होते हैं ठीक है तो यहां पर आपको choose करना है कि आपका due date क्या है जैसा कि मैंने आपको starting में बताया due date इसलिए पुछा जा रहा है क्योंकि due date अगर चला गया ना उसके बाद अगर आप यह form fill करते हैं तो इस form fill करने का कोई sense नहीं बनता है यह form invalid होगा ठीक है मतलब due date से पहले ही अगर आप form fill करेंगे तो ही आप old taxism को opt कर पाएंगे अगर आप non audit case में है तो 31 July last date है आपके लिए और अगर आप audit वाले case में है तो 31 October last date है ठीक है उसके बाद आप old taxism में जाहीं नहीं सकते हैं ठीक है I hope आप यह आपको clear हो गया होगा अभी पहले सवा लिए ना यह form आपको fill ही नहीं करना है अगर आपका non business case है तो आप ITR file करते वक्त ही old taxism को opt कर सकते हैं ठीक है और अगर आपका non business वाला case है तो यह form जो है यह आपको allow ही नहीं करेगा form fill करने के लिए ठीक है तो I hope यह भी आपको clear हो गया होगा कि see for see business वाले ITR के लिए ही form 10 IEA है ठीक है clear हो गया ठीक है अभी हम क्या करेंगे basically मैं यहाँ पर yes कर देता हूं और 31 July select कर लेता हूं ठीक है इसके बाद आपको यह भी बोला जाएगा कि एक बार आपने validate कर दिया तो फिर आप उसको withdraw नहीं कर पाएंगे अगर आप continue करना चाहते हैं तो continue करना है तो हमें continue करना है तो हम yes कर देंगे जैसे yes कर देंगे अभी आयेगा details फिल करने के लिए basic information में आपको कुछ नहीं करना है provide details पर क्लिक करना है confirm पर क्लिक कर देना है additional information कुछ कुछे जाएंगे वह आपको यहाँ पर details देने है इसके बाद declaration verification पर क्लिक करना है और continue करके आपको e verify करना है आधार OTP से ठीक है यह video definitely आपको पसंद आई होगी जो भी आपके friends से जो ITR file करना चाहते है और business की ITR file करना चाहते है उनके साथ यह video जरूर share कीजिएगा जिससे की उनको भी पता चले कि अगर वो cold taxism में जाना चाहते है तो उनको यह form फिल करना mandatory है और due date से पहले ही fill करना mandatory है ठीक है एक और information है हम mutual fund investments की services भी provide करते हैं तो अगर आप mutual fund में investments करना चाहते हैं आपको कुछ भी knowledge नहीं है mutual fund का तो आप हमसे contact कर सकते हैं आप comment में हाय लिखके भीजिए हम आपको number देंगे जिससे की हम call पे बात कर सकते हैं कि mutual funds क्या होते हैं और आपके आपके basis पे आपके income के basis पे आपके सब्सक्राइब करना मत भूले मिलते नेक्स्ट वीडियो में थांकिये फॉर वाचिंग और बेस्ट